साहिब, आपको मिलने को कोई भवानी साब आया है? भवानी? मेरे घर पर आने की हिम्मत कैसे की उसके? धेरो! हमारी बात हैं घर की चौकट के बाहर ही हो तो बेतर है सुना था दो दर्वाजे किसी के लिए बंद नहीं होते है एक अस्पदाल का और दूसरा पुलिस का लेकिन ये मेरा घर है और इसी घर की चौकट पर लिखा है वेलकम यानि की स्वागतम नमस्ते इजाज़त हो तो मैं अंदा जाओं नमस्ते भावी जी नमस्ते मैं जकपती भवानी जिक्र चलता होगा कभी कभी मेरे नाम का इस घर में सिर्फ बने लोगों का जिक्र होता है देखा बावी भी नाराज आप भी दुखी और मैं भी परेशान और इस अब किस के वज़े से सिर्फ उस लड़के आजय के वज़े से जो ना आपका कुछ लगता है ना मेरा वजय वो लड़का नहीं तेरे कर्म है भवानी जो तुझे मेरी चौकर तक खीज लाए है अरे हाँ, राद बार मैं भी यही सोचा रहा कि बदनामी के इस दाग को किस तरह से दोया चाए और अचानक मुझे यह खयाल आया कि पैसा वो साबुन है जो बदनामी के हर दाग को दो सकता है और यही सोचकर मैं साबुन नहीं पूरी वाशिंग मशीनी उठाकर ले आया जी हाँ बंडुकलाल जी साब ले आओ चलो उठाओ चलो यहां रख दो तुमनों जाके बाहर बैटो चलो चलो मैं आदे इस बक्से में इतने रुपएर शिवचरन शहार कि आप जिस स्थाने में काम करते हैं उसके सामने आप पचास माले की बेल्डिंग खड़ी कर सकते हैं जिसकी छट से आपका फुली स्टेशन माच इसकी डिविया नजर आएगा सबसे पहली बात इस घर में सिगरट पीना मना है और दूसरी बात गंगा बाई जी साहिब गंगा बाई ये साहब बक्सा भर के नोट लाएं मुझे रिश्वत देने के लिए तुम इन में से जितने नोट लेना चाहो ले सकती हो सोच क्या रही हो साहिब मैं इस घर में ग्यारा साल से काम करती है आप पुलीस में इतने बड़े अफसर है कभी-कभी मेरे को दो-दो महिने के बात पगान मिलता है फिर इतना बक्सा भर के नोट तो हराम की कमाई होगी न साहिब मैं जूटे बरतन मांच कर अपने बच्चे लोग को दो वक्त की रोटी खिला सकती हूं लेकिन ऐसे हराम की कमाई पर थुकेगी भी नहीं सुन लिया भवानी जिस पुलिस ऑफिसर के घर में बरतन मांचने वाली का जमीर इतना बुलंद हो उस ऑफिसर के इमान की क्या कीमत लगाएगा तू उठा इस कच्रे को और दफाव जाए यहां से वरना रिश्वत देने का एक और चुर्म तुझ पर लग जाएगा इस वर्दी में बहुत कर्मी होती है शुचरंग साहिब इसलिए समझदार अफिसर रिश्वत के छीटों से इसे ठंडा करते रहते हैं वरना ही पहनने वाले को जला देती है तो फिर इस वर्दी से दूर ही रहना भवानी क्योंके इस वर्दी के अंदर बारूच से बना हुआ जिसम है अगर उस जिसम ने आग पकड़ ली तो वो धमाका होगा कि तेरे जिसम के चीतड़े चीटिया तक नहीं ढून पाएंगी अब जा मंदर में जाकर अपनी जिंदगी की दूआ मांग क्योंके मैं तेरी फाइल चीक मिनिस्टर साब के पास लेकर जा रहा हूँ गुड लुक गुड मॉर्निंग साब वट इस गुड अबावड इस मॉर्निंग हाँ तुम्हे नौ बजे आने को बोला था और अब ही आ रहे हो सर वो क्या हुआ के देखो जिंदगी में थोड़ा सीरियस होना सीखो मैं जल्दी में हूँ तुम इतरा से जाके मिरो वो तो मैं सब कुल समझा देगी ओके सर षुम्हे यहाँ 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 अजए डॉक्टर साब कैसे हैं वो बस समझ लिजे के मौत के मुझे वापिस आ गए लेकिन अभी उनकी हालत नाजुक है खत्रे की कोई बात नहीं है हलो भावानी साब आपके लिए बुरी ख़बर है ACP शुचरण बच गया वान सर नए बटुकलाल तुझे ACP की खैरियत पूछने है अस्पिताल जाना है तुझे बुकली सुमित्रा, तुम्हारे नसीब में मेरे साथ दुख जेलने के कुछ दिन और लिखे हुए हैं जी, ऐसी अशुबाते मत किजी, देखना आप बहुत जल अच्छे हो जाएंगे बिल्कुल ठीक कहा अपने भावी जी, कुछी दिनों में तंगे बल्ले हो जाएंगे वैसे जो कुछ भी हुआ, अच्छा नहीं हुआ बाबी जी, मैं तो कहता हूँ, इस मामले की इंक्वाईरी उपर से होनी चाहिए दिनधार एक पुलिस आफिसर पर जान लेवा हमला, ची, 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 शरम की बात है वैसे मेरे लाएक कोई सेवा हो, तो मैं हर दम हाजिर हूँ थैंक्यू, थैंक्यू नमस्ते बाबी जी, चलता हूँ मॉनिंग सर, आओ आजे सर मैंने अभी अभी भवानी के पी-ए को जाते हुए देखा, वो यहाँ आया था हाँ, देखने आया था कि मैं जिन्दा हूँ के मर गया इसका मतलब आप जानते थे कि आपको मारने में इन लोगों की साज़िश दी और कौन हो सकता है तो फिर आपने इन लोगों को गिर्फदार क्यों नहीं किया क्या फाइदा, वो अदालत में थाबित कर दे थे कि इस हादसे में उनका कोई हाथ नहीं है उनके खिलाफ कोई गवाई भी नहीं देगा और फिर हमारे पास कोई सबूत भी तो नहीं है द्राइवर, जल्दी चलो, साथ, साथ, यह आपका पान का डबबा में, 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 में तेरे लिए दो बुरी खबरे हैं भवाणी एक, ACP साब बच गए और दूसरी, अब तेरा बुरा वाक्ष शुरू हो गया प्राइव दek, कि यह तेरोगे, कि तो क्याbe वर्धान कुमारे प्रदOV देखा, यही है वह ह्रामजादा जिसके वज़े से तुमारे साब जिन्दगी और मौत से अखेले जूज रहे हैं। आज वो इसके चुनून का शिकार हुए है। कर तुम्हारी बारी हो सकती है। और यही होगा एक दिन। क्योंकि मुझने मुस्स साब की तरह होता है जो भूग लगने पर अपने बच्चे तक निकल लेता है। तुम लोग तो फिर भी गहर हो। पाप की उम्र बहुत लंबी होती है साब। लेकिन पापी की उम्र बहुत चुटी। मैंने जादा किताबे तो नहीं पड़ी साब। लेकिन जिंदगी ने इतना जरूर सिखा दिया है कि हाराम की आयाशी से इससत का फाका कहीं बहतर है। इस वर्दी के आबरू और निला मत करो साब। आप इतने महताज नहीं कि ऐसी रोटी ना कमा सको। जो इमानदारी के आटे से बनी हो और सच्चाई की आज पर पकी हो। कोशिश करके देखो, बहुत सकुन मिलेगा।